अलो फ्रेंड्स, नॉनीत कॉर के किचन में आपका स्वागत है गर्मियों के दिन है और कुछ कूल चीजे ज्यादा अच्छी लगती है और आज हम एक कूल चीज की ही डिश बनाएंगे मेलन, मेलन हमें बहुत कूल रखता है तो आज हम मेलन की एक दिश मनाएंगे तो आएए देखते हैं इसके लिए हमें क्या कुछ चाहिए वान कप कर्ड, योगर्ट फ्रेंड्स ये घर में दई जमाई है उसमें से वान कप यहां पर रखी है फाइल टी स्पून्स ग्राउंड शुगर लेवल टी स्पून्स और ये घर में ही नॉमल शुगर को ग्राइंड करके मैंने वाली लिया फ्रेंड टी स्पून वनीला एसेंस फोर फाइव आमंड स्लिवर्स ऐसे काट लिया बदाम को ये जो कर्ण है इसको हम सीव में ऐसे 30 मिनिट के लिए रखतेंगे इसका जो एक्स्ट्रा वाटर है काफी सारा वाटर ड्रेन आउंट हो जाएगा और उसके बाद हम इस कर्ण को यूज करेंगे देखें फ्रेंज अब ये 30 मिनिट हो गए है और मैंने निकाल की इसको डिश में डाला है और इसी में हम ये ग्राउंट शुगर डाल देंगे और वनीला एसेंस डाल देंगे और इसको फिर हम विस्क के साथ बीट करेंगे फ्रेंज दो नान दो इत विस्की तो यूज बीट विस्क तो यूज आपको दो इत विस्क अब इसको उतनी देर विस्क करेंगे जब इसमे शुगर अच्छी तरह से डिजॉल हो जाएंगे अब देखिये इसमें शुगर फुली डिजॉल हो गई है अब इसको हम एक साइड पे रख देते हैं और अब हम मेलन काटेंगे फ्रेंज इस वरी इंपॉर्टन देट यू नोटिस इट लेंग थ्वाइस काटना है विट थ्वाइस नई काटना इसको देखिये हमने सब काट लिये हैं अब इसके हम सीड निकाल देंगे और फिर हम इसको पील कर लेंगे देखिये अब हमने ये सारा डी सीड कर लिया पील कर लिया और अब हम इसको डिश में लगाएंगे हमने हाफ मीडियम मेलन लिया था और वो हमने डिश में लगा लिया है अब देखिये हम वनीला योगर्ट इदर डालेंगे अब हम इस पर आमंड स्प्रिंकल कर देंगे लिजे आपका मेलन विद आमंड जोगर्ट त्यार है अब नव यू मेक इट एट अब से कूल अब बालेंगे